पच्छो कल हमने 60 तक inverse में लिखी ठीके और आज हम नया काम स्टार्ट करते हैं inverse counting यह भी है लेकिन 61 से 70 तक ठीके यह अगली page पे लिखेंगे 61 तो इसके सामनी inverse में 61 62 तो इसके सामनी 62 ठीके अगली page पे 71 से लेकर 80 तक एक page पे लिखें यहां एक line ट्रा करें 71 लिखें नमबर में और inverse में 71 फिर 72 तो इसके सामनी inverse में 72 लिखें 73 तो इसके सामनी inverse में 73 लिखें वैसा तरीका है जो पहले से आ रहा है ठीक है पिर अगली page पे आप लोगों ने पिर यह class यह students यह heading दिया करें ठीक है कि आपने एक page पे कितने लिखी है 81 से 90 तक आप लोगों ने एक page पी लिखी है तो यह हर page पे लिखा करें जिस तर आपको सुटी में दिया गया है 81 तो यहाँ 81 से start हुए 90 तक ठीक है तो आप ऐसा करें 81 तो इसके सामने inverse में 81 लिखके 82 तो इसके सामने inverse में 82 लिखके तो यह इस page पे 81 से लेकर 90 तक लिखना है ठीक है पिर अगले page पे आप लोग क्या करेंगी यह भी inverse counting है यह भी 91 से start हुआ है 100 तक लिखना है ठीक है देखे number and figures number and words इसके सामने 91 तो इसके सामने भी 91 लिखके 92 है तो इसके सामने भी 92 लिखके 93 तो इसके सामने 93 लिखके 94 तो इसके सामने inverse में 94 लिखके 95 तो इसके सामने in words में 95 लिखके 96 तो इसके सामने 96 लिखके 97 तो इसके सामने भी में लिखे हंड़र्ड जो है तो पर इसके सामने हंड़र्ड इंवर्ड में लिखे अच्छा प्यारे वच्छों हमारी इंवर्ड काउंटिंग वन टू हंड़र्ड तक हतम हुई है ठीक है कल इंशाल्ला हम नया सबख स्टार्ट करेंगी